हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः आज के इस न्यू वीडियो में, जो कि बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है, आप देख पा रहे होंगे। और टॉपिक का नाम है नेशनल Curriculum Framework 2005, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005, जो आपके विभिन्न प्रकार के जितने भी टीचिंग एग्ज़ाम होते हैं उनमें आने के पूरे चांसेस रहते हैं, क्योंकि ये एक बेहतरीन दस्तावेज है जो स्कूल एजुकेशन सिस्टम को बेहतर करता है और क्वालिटी डेवलप करता है। तो इसके बारे में हम पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे, बने रहिए वीडियो के अंत तक। चलिए देखते हैं। NCF 2005 आपकी ज़ुबान पर हमेशा रहता होगा, जितने भी लोग तैयारी करते हैं या जो भी सिलेबस है उसमें यह कहीं ना कहीं मिलता ही है। NCF का पूरा नाम है नेशनल Curriculum Framework. सीक्वेंस है कब कब नेशनल Curriculum Framework आया है, हम उनके सेशन को करते हैं। जो अभी हम NCF 2005 पढ़ रहे हैं ये चौथा है, अन्य तीन आ चुके हैं। ये जो अभी हम पढ़ रहे हैं ये चौथा है, अन्य जो तीन आ चुके हैं जैसे कि NCF 1975 यानी कि 1975, NCF 1988 यानी कि 1988, NCF 2000 यानी कि NCF 2000 और NCF 2005 जिसके बारे में अभी हम चर्चा करेंगे, पूरी डिटेल से बातें जानेंगे। इसके अलावा जो NCF है उसको कौन तैयार करता है, तो NCERT, National Council of Educational Research and Training. और ये कहाँ से, किस कोर्ट से लिया गया था, ये भी आ, है मेन बात। रविन्द्रनाथ टैगोर के निबंध सभ्यता और प्रगति से लिया गया था, ये सिविलाइजेशन एंड प्रोग्रेस से लिया गया था। NCF का सूत्र है बिना भार के अधिगम, यानी कि लर्निंग विदाउट बर्डन। वास्तव में ऐसा ही करिकुलम होना चाहिए जहां विद्यार्थी बोझ ना महसूस कर सके एजुकेशन को, कभी उसे ऐसा ना लगे कि मैं कहीं आकर फंस गया हूँ। इसीलिए शायद आपने एक कॉन्सेप्ट सुना होगा, BALA, B A L A, building as learning aid, शायद ये आपने आ, सुना होगा। और वास्तव में वो जॉयफुल जो लर्निंग होती है बच्चों के लिए वो बहुत बेहतरीन है कि लर्निंग विदाउट बर्डन। इसके अलावा जो नेक्स्ट पॉइंट है कि इसका जो निर्माण हुआ था पहले मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा, यानी कि जो ministry of human resource development था, लेकिन अब वो जो मंत्रालय हो गया है उसको शिक्षा मंत्रालय के नाम से जाना जाता है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। NCF 2005 के जो अध्यक्ष थे professor Yashpal ji, and NCF 2005 के जो निदेशक थे प्रोफेसर कृष्ण कुमार, और NCF 2005 में सदस्यों की संख्या 38 थी।
इसके अलावा NCF 2005 के जो शिक्षण सूत्र थे, जो टीचिंग फार्मूलाज या जो कहें टीचिंग मैगजीम्स जिसे हम कहते हैं, ज्ञात से अज्ञात की ओर और मूर्त से अमूर्त की ओर, यानी कि from the known to unknown and concrete to abstract. और भी बहुत सारे होते हैं, बट बेसिक की ये बहुत ज़रूरी है कि छोटे बच्चों को जब भी हम उनसे संबंधित चीज़ें जोड़ करके जो जानते हैं अगर पढ़ाएं तो शायद अज्ञात की ओर जाते समय वो लिंकिंग कर लेंगे और बेहतरीन तरीके से सीख पाएंगे और कम से कम ठोस चीज़ें दें, फिर अब्स्ट्रैक्ट की ओर बढ़ें। इसके अलावा NCF 2005 के अनुसार शिक्षक की भूमिका एक सुगमकर्ता के रूप में है, एक फैसिलिटेटर के रूप में है। वास्तव में एक शिक्षक बहुत टॉलरेंस भरा होता है, जो एकदम एफिशिएंट भी होता है और इफ़ेक्टिव होता है और क्रिएटिव भी होता है। तो ये सभी ध्यान में रख करके वो एकदम बेहतरीन फैसिलिटेटर बनेगा, जहाँ पर बच्चों को क्रिएटिव बना सके, बच्चों में टॉलरेंस पैदा कर सके, बच्चों को एक पॉजिटिव थिंकिंग डेवलप कर सके और निगेटिव थिंकिंग को दूर कर सके, समाज से संबंधित वो सभी चीज़ें बता सके जो उन्हें लगे कि हाँ एकदम एक्सेसिबल है। इसके अलावा NCF 2005 करके सीखने पर बल देता है, लर्निंग बाय डूइंग। ऐसा नहीं कि केवल बैठे बैठे ही सब कुछ, एकदम करके सीखने पर जोर देता है। जो NCF 2005 के अनुसार कक्षा का जो आइडियल टाइम है वो 35 मिनट्स है। इसके अलावा त्रिभाषी सूत्र को महत्व दिया जाए, ये कहना था इसमें, जिसे कोठारी, इसमें बड़ा की मात्रा लगा लीजिए, कोठारी कमीशन उन्नीस सौ अड़सठ द्वारा दिया गया था, या जिसे आप कोठारी कमीशन कहेंगे ना, क्योंकि ये बाद में जो कोठारी कमीशन उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ था, उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ, लेकिन और भी चीज़ें चली और बाद में आया कुछ समय तक और इसमें मान्यता मिली, तो इसमें सेशन और बढ़ा। जैसे मान लीजिए किसी चीज़ की स्थापना हो जाती है किसी कमीशन की, तो आगे सेशन में भी बहुत सारे काम करता रहता है। NCF 2005 का इससे पहले भी जो त्रिभाषाई सूत्र है उसमें जैसे कि हिंदी हो गई, इंग्लिश हो गई और एक रीजनल लैंग्वेज जो बेस होता है। जैसे मान लीजिए तमिल एरिया में जाएंगे तो वो तमिल भाषा होगी जो उस साइड, बहुत सारे एरिया की जो लोकल लैंग्वेज होती है उस साइड। एंड NCF 2005 का बाईस ट्वेंटी टू यानी कि बाईस भाषाओं में अनुवाद किया गया है, सत्रह राज्यों के पाठ्यक्रम को प्रभावित किया है। वास्तव में ये अनुवाद होना भी ज़रूरी है क्योंकि ये तय करता है क्वालिटी एजुकेशन को, ये तय करता है क्रिएटिव एजुकेशन को, ये तय करता है डेवलपमेंटल फेजेस को, जो बेहतरीन तरीके से विकास हो सके, चहुमुखी विकास हो सके।
इसके अलावा एन सी ई आर टी ने प्रत्येक राज्य को राज्य की भाषा में NCF को बढ़ावा देने के लिए दस लाख रुपए का अनुदान भी दिया है। ये बहुत अच्छी बात है कि कम से कम एक ऐसी भाषा जहाँ पर स्टेट में चलती हो और सभी बच्चे पढ़ सकें अच्छे से। वास्तव में जो NCF है वो एक डॉक्यूमेंट है, लिखित दस्तावेज है और पाठचर्या है। अगर बिल्कुल आसान भाषा में कहें तो स्कूल में जितने भी एक्टिविटीज़ होती हैं उसका एक कच्चा चिट्ठा होता है और ये पाठ्यक्रम का हिस्सा होता है। राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 बच्चों को क्या और कैसे पढ़ाया जाए, इन्हीं प्रश्नों पर ध्यान केंद्रित कराने हेतु एक महत्वपूर्ण, एक अति महत्वपूर्ण दस्तावेज है। वास्तव में आ, क्या पढ़ाया जाए और कैसे पढ़ाया जाए ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि क्या पढ़ाया जाए ये चूज करना पड़ता है, एक करिकुलम में ऐड करना पड़ता है कि वास्तव में भविष्य क्या होगा हमारे समाज का, हमारे राज्य का, हमारे देश का क्या भविष्य होगा। और उस भविष्य को बनाने के लिए बच्चों में इस तरीके के कंटेंट के प्रति थिंकिंग, उनके अंदर मेंटल डेवलपमेंट, सोसाइटल डेवलपमेंट और उनके मूल्यों में, व्यवहारों में विकास ऐसे करना होगा जिससे समाज बेहतर हो सके। कैसे पढ़ाया जाए उसमें बहुत सारी टेक्निक्स का इस्तेमाल, मेथड्स का इस्तेमाल, अप्रोचेस का इस्तेमाल, ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। जिनमें एक चीज़ है इसमें जो टीचर एजुकेशन के लिए है, जो हायर एजुकेशन में जैसे कि national curriculum framework for teacher education जो 2009 है, ये शिक्षक शिक्षा के सुधार करने का एक प्रयास है। और NCF 2005 और आर टी नौ के आधार पर एन सी एफ टी की शुरुआत एन सी टी द्वारा की गई, क्योंकि जो एन सी टी है national council for teacher education, जो टीचर एजुकेशन के प्रति जैसे जो लोग डिप्लोमा करते हैं, बी एड करते हैं, इस क्षेत्र में जो काम करते हैं, एम एड करते हैं, ये सब मान्यता देते हैं जनरल एजुकेशन। आप इसे देखिए कि जो गाइडेड प्रिंसिपल्स हैं फाइव, पहला है कि ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ना, बिल्कुल सही बात है। ऐसा नहीं है कि केवल कक्षा में ही पूरा जीवन बिता दे और वो केवल वहीं पर ही सिखाया जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। कम से कम बाहरी जीवन का मतलब होता है एक विजिट कराएँ, वास्तविक जीवन से परिचय कराएँ। मान लीजिए किताबों में पढ़ाया जाता है किसी स्थल के बारे में या कुछ भी, तो आप रियल परिचय भी करा दें और इतना स्कूल से रिलेटेड फंडिंग से लेकर के सारी चीज़ें होनी चाहिए जहां ओरिजिनल या टेंजिबल फॉर्मेट में प्रत्यक्ष रूप में नॉलेज को प्राप्त किया जा सके। पढ़ाई को रटंत प्रणाली से मुक्त करना, बिल्कुल रट्टू तोता बनाना ही नहीं है, कम से कम बच्चा थिंकिंग कर सके, प्रॉब्लम सॉल्विंग बेस्ड बना सके, इस तरीके का सिस्टम हो। इसके अलावा पाठचर्या पाठ्य पुस्तक केंद्रित ना रह जाए, ऐसा नहीं कि केवल पाठ्य पुस्तक में जो बिंदु है सिर्फ उन्हें ही पढ़े, ज़िंदगी को ना पढ़ पाएँ। तो वास्तव में लाइफ को भी इससे जोड़ा जाए ताकि बेहतर जीवन बन सके, बेहतर थिंकिंग पैदा हो सके, समाज के प्रति अच्छा रवैया विकसित हो सके।
एंड परीक्षाओं को अधिक लचीला बनाना एवं कक्षा गतिविधियों से जोड़ना। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि केवल जनरल बच्चों के लिए है, समाज में किसी भी तरीके के बच्चे हों, चाहे दिव्यांग हों, सामान्य हों या कोई भी हो, या एक्सेप्शनल चाइल्ड हो या किसी भी तरीके के, तो उसमें आ, ऐसा नहीं होना चाहिए कि केवल एक ही तरीके के सब हों। परीक्षाओं को लचीला का मतलब है एक एक्सेसिबल हो, एक्सेस हो, जिस अकॉर्डिंग टू नीड हो, एंड कक्षा कक्ष को गतिविधियों से जोड़ना चाहिए जिससे विद्यार्थी अच्छे से सीख सके। इसके अलावा है राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति आस्थावान विद्यार्थी तैयार किया जाए। और वास्तव में विदाउट वैल्यूज़ विद्यार्थी का जो एजुकेशन होता है वो बिहेवियरल डेवलपमेंट नहीं हो पाता है। इसलिए मूल्यों को ज़रूर समझें, अपने देश के प्रति, अपने समाज के प्रति, परिवार के प्रति, स्वयं व्यक्तिगत के प्रति और समस्या समाधान के प्रति एक बेहतर मूल्य विकसित हो जाए। इसके अलावा चैप्टर्स हैं इसमें अलग-अलग, आप देख पा रहे होंगे। पहला चैप्टर है जिसमें पर्सपेक्टिव है, परिप्रेक्ष्य है कि इस भाग में राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा का परिचय, अवलोकन, मार्गदर्शन सिद्धांत, गुणवत्ता के आयाम, शिक्षा का सामाजिक संदर्भ तथा शिक्षा का लक्ष्य जैसे महत्वपूर्ण विषयों का समावेशन है। यानी ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आता है। और दूसरा जो चैप्टर है सीखना और ज्ञान, यानी कि लर्निंग एंड नॉलेज। इस भाग में सक्रिय विद्यार्थियों की प्राथमिकता, विद्यार्थी को संदर्भ में रखना, विकास और सीखना तथा पाठ्यचर्या एवं व्यवहार के लिए निहितार्थ जैसे विषयों का समावेश है कि वास्तव में जब तक विद्यार्थी एक्टिव नहीं रहेगा, जब तक विद्यार्थी को संदर्भ या कंटेक्स्ट में नहीं रखेंगे, तब तक वो लर्निंग नहीं हो सकती है और बेहतर नॉलेज प्राप्त नहीं हो सकता है। और इम्प्लीकेशंस का होना बहुत ज़रूरी है कि कौन से सब्जेक्ट होंगे, क्या किया जाए, कैसे पढ़ाया जाए, कौन सा प्लेस हो, ये बहुत मायने रखेगा। इसके अलावा अध्याय तीन है जो पाठ्यचर्या के क्षेत्र, स्कूल की अवस्थाएँ एवं आकलन जैसे curriculum areas, school stages and assessment. इसमें भाषा में भाषा, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, कला, शिक्षा, स्वास्थ्य और शारीरिक शिक्षा, काम और शिक्षा, आवास, अध्ययन और आकलन की योजनाएँ तथा आकलन और मूल्यांकन जैसे विषयों का समावेश है। मतलब सारी चीज़ें कि कैसे कवर किया जाए, जो पाठ्यचर्या का क्षेत्र भी हो जाए स्कूल के, और मतलब असेसमेंट का पूरा प्रोसेस भी कंप्लीट हो जाए, जिससे विद्यार्थियों का एक ही एरिया नहीं बल्कि सारे एरियाज में डेवलप हो सके। चौथा जो अध्याय है वह है विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है।
स्कूल एंड क्लासरूम एनवायरनमेंट, इस भाग में भौतिक वातावरण यानी कि जो बिल्डिंग वगैरह होती हैं, सक्षम बनाने वाले वातावरण का पोषण, सभी बच्चों की भागीदारी बहुत ज़रूरी है, अनुशासन और सहभागी प्रबंधन, अभिभावकों और समुदाय के लिए स्थान, पाठ्यचर्या के स्थल और अधिगम के संसाधन, समय तथा शिक्षक की स्वायत्तता और व्यावसायिक स्वतंत्रता जैसे विषयों का समावेश हो। क्योंकि जब तक बेहतर विद्यालय ना हो और बेहतर विद्यालय के साथ साथ अगर वहाँ का वातावरण ठीक ना हो तो शायद वो स्कूल बेहतर नहीं होता, ना ही वो क्लासरूम का एनवायरनमेंट बेहतर होता है। जहाँ पर एकदम हेल्दी हो, जहाँ पर इश्यूज़ ना हो, जहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी हो, जहाँ पर एक्सेस हो, जहाँ पर एक्सेसिबिलिटी हो, जहाँ पर नॉन डिस्क्रिमिनेशन प्रोसेस चलता हो, जहाँ पर एकदम पार्टिसिपेशन, फुल पार्टिसिपेशन हो, प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स हो, इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले, ये सारी चीज़ें बेहतर करती हैं एक व्यवस्था को। इसके बाद है व्यवस्थागत सुधार, जो सिस्टमेटिक सिस्टमिक जो इम्प्रूवमेंट होते हैं, जैसे इस भाग में गुणवत्ता को लेकर सरोकार, पाठचर्या नवीनीकरण के लिए शिक्षक शिक्षा परीक्षा सुधार, काम केंद्रित शिक्षा, विचार और व्यवहार में नवाचार तथा नई साझेदारियाँ जैसे विषयों का समावेश होता है, ताकि रिसर्च होता रहे और नवीनीकरण होता रहे, कुछ नए चीज़ें भी डेवलप हो सके। सुझाव हैं जैसे कि NCF 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर में शिक्षण कार्य की भाषा मातृभाषा होनी चाहिए। ये सही बात है। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो ऐसे ऐसे एरियाज के आते हैं जो अपनी लोकल भाषा ही जानते हैं, मातृभाषा ही जानते हैं। इसीलिए जब शिक्षकों की नियुक्ति होती है, आप लोग देखते होंगे कि ये निश्चित होता है कि आप जहाँ जा रहे हैं तो वहाँ की आपको मातृभाषा आनी चाहिए, बाकी हिंदी इंग्लिश तो आप जाने ही। दूसरा सजेशन है कि अभिभावकों को समझाया जाए कि बच्चों को छोटी उम्र में निपुण बनाने की इच्छा ना रखें, क्योंकि बच्चा उम्र के साथ ही निपुण हो सकता है। ऐसा नहीं कि तीन साल का बच्चा हुआ और बोले कि हमारे बच्चे को ट्वेल्थ के बच्चे जैसा थिंकिंग डेवलप हो जाए। इसके अलावा है मोटी किताबें शिक्षा प्रणाली की असफलता है। बहुत मोटी किताबों की ज़रूरत नहीं है, क्रिएटिव हों, चित्रात्मक हों एंड बेहतर सरल शब्दों का और कठिन शब्दों के बेहतरीन अर्थ हों जिससे समझ आ सके। विद्यार्थियों को दी जाने वाली शिक्षा में शिक्षण सूत्र जिसे ज्ञात किया, ज्ञात से अज्ञात की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, इनका प्रयोग करें। बच्चों को पुस्तकालय में स्वयं पुस्तक चुनने का अवसर दें। सही बात है, खुद से पढ़ने का अवसर दें। इसके अलावा सजा व पुरस्कार की भावनाओं को सीमित रूप से प्रयोग किया जाए। ऐसा नहीं कि सज़ा का अलग प्रोसेस हो, पुरस्कार का अलग हो, हालांकि अलग होता है, बट ऐसा भी नहीं है कि अगर किसी को पुरस्कार देते चलो तो हमेशा देते ही रहो, वो कभी दंड के लायक ही नहीं होगा, ऐसा नहीं होता है। हंड्रेड परसेंट कोई भी एक एरिया में ऐसा नहीं है कि वो वही कर सकता है। इसके अलावा देखेंगे तो NCF 2005 बिना बोझ के शिक्षा पर जोर देता है, विदाउट बर्डन पर, और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में मनोरंजन के स्थान पर सौंदर्य बोध को बढ़ावा दें, ताकि किस तरीके से एकदम लगे कि हाँ बहुत बढ़िया है। एंड शिक्षण अधिगम में मातृभाषा का प्रयोग करें। किसी भी प्रकार की सूचना को ज्ञान मानने से बचें। ऐसा नहीं कि केवल वो नॉलेज है ही, वो कुछ भी हो सकता है। सह शैक्षणिक गतिविधियाँ होती हैं, जैसे को करिकुलर जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनको शामिल करना चाहिए, अभिभावकों को शामिल करना चाहिए। इससे अभिभावक को बच्चे के ज्ञान के बारे में जानकारी मिलेगी, ताकि ऐसा नहीं कि केवल बच्चे के बारे में बहुत अच्छा अच्छा बोल दे अभिभावक से, बोले आपका बच्चा बहुत अच्छा है और पता चले कि वो है वास्तव में कुछ नहीं। इसके अलावा कक्षा कक्ष बाल केंद्रित हो, वास्तव में चाइल्ड सेंटर्ड ही होना चाहिए, क्योंकि एजुकेशन भी चाइल्ड सेंटर्ड होती है, तो कक्षा एकदम उनके अनुसार हो, वहाँ की जो क्लासरूम मैनेजमेंट होता है पूरा कक्षा प्रबंधन पूरा उन्हीं के अनुसार हो। बालकों के चहुमुखी विकास पर आधारित पाठ्यक्रम होना चाहिए। चहुमुखी विकास में उनका mental development, social development, language development, communication development, emotional development and जो सोसाइटल एस्पेक्ट के सारे एस्पेक्ट होते हैं उन सब में कल्चरल डेवलपमेंट होना चाहिए। समावेशी शिक्षा पर बल दिया जाए, वास्तव में यह बहुत ज़रूरी है, क्योंकि समावेशी थिंकिंग ही हमारे समाज का बेस है, आधार है। क्योंकि मुख्य धारा का निर्माण, मुख्य समाज का निर्माण, समाज में नॉन डिस्क्रिमिनेशन जो वेस का निर्माण समावेशी थिंकिंग, समावेशी शिक्षा, समावेशी मॉडल करता है। विशिष्ट बालक और सामान्य बालक दोनों को एक साथ समावेशी कक्षा में पढ़ाया जाए। लेकिन एक बात और है, जो आजकल की डेफिनेशंस हैं वो वास्तव में पूर्ण नहीं है। केवल सामान्य बालक और विशिष्ट बालक, एक यहाँ पर अच्छी चीज़ है कि विशिष्ट बालक में कोई भी बालक आ जाता है, एवरेज को छोड़ करके वो सभी विशिष्ट होते हैं जो एवरेज को एवरेज से अलग माने जाते हैं। औसत श्रेणी से छोड़ करके वो सभी बच्चे, वो सभी एक तरीके से विशिष्ट बालक कहलाते हैं। ऐसे नहीं कि केवल दिव्यांग और सामान्य को पढ़ा दो वही समावेशी शिक्षा है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। उद्देश्य मुख्य हैं, जैसे कि मुख्य उद्देश्य है कि छात्रों का सर्वांगीण विकास करना, ये बहुत ज़रूरी है। आप देखते होंगे इसीलिए क्लासरूम में के साथ साथ स्कूल में बहुत सारे जो वोकेशनल एक्टिविटीज़ भी कराई जाती हैं एंड को करिकुलर एक्टिविटीज़ भी कराई जाती हैं। इसके अलावा शिक्षण विधियों का विकास करना, जैसे खेल विधि, व्याख्यान विधि, कथन विधि, इन सब मौका देना चाहिए, उनमें शामिल करना चाहिए, फुल पार्टिसिपेशन देना चाहिए ताकि उनका डेवलपमेंट हो सके। मातृभाषा को उचित उचित स्थान देकर भाषाई समस्या का समाधान करना चाहिए। कई बार होता है कि बच्चा लोकल लैंग्वेज बोलता है और शिक्षक उसे डांट कर भगा देता है कि शुद्ध खड़ी बोली बोलो, तुम्हें बोलना नहीं आता है। ये गलत बात है। कोशिश करना चाहिए कि एक शिक्षक को भी लर्निंग करनी चाहिए कि उस क्षेत्र का उसे ज्ञान हो, ताकि वो जो ज्ञात से अज्ञात की ओर है वो बेहतर फॉलो हो सके।
इसके अलावा जो अध्ययन के प्रति छात्रों में रुचि विकसित करना, एकदम कुछ ऐसे क्रिएटिव एक्टिविटीज़ करना, कुछ ऐसे मनोरंजन टाइप जहाँ बच्चे पढ़ने के लिए रेडी हो जाएं। सामाजिक एकता का विकास हो, बच्चों में डिस्कशन की भावना पैदा करनी चाहिए, आपस में ग्रुप वर्क देना चाहिए ताकि सामाजिक एकता जैसी थिंकिंग विकसित हो सके कि साथ में भी काम किया जा सकता है। बच्चों को कुछ भी हो सकता है, रंगोली हो सकती है, पेंटिंग हो सकती है, या कोई ग्रुप डांस हो सकता है, ग्रुप डिस्कशन हो सकता है किसी टॉपिक पर छोटे छोटे बच्चों को। इसके अलावा विद्यार्थियों में प्रेम, सहयोग, दान, परोपकार जैसी मानवीय मूल्यों का विकास करना और उसके लिए विभिन्न एक्टिविटियों को जोड़ना पड़ेगा। तो ये NCF 2005 था। इससे रिलेटेड वैसे भी आप जानते रहे होंगे, बट I hope आप जो लोग नहीं देखे होंगे वैसे तो सब देख चुके होंगे। Thank you so much. I hope आपको पसंद आया होगा और आपको लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकॉन भी प्रेस करें ताकि जो भी न्यू वीडियोज़ आएंगी इसके साथ साथ वो भी सब मिलेगा जो डिसेबिलिटी रिलेटेड वीडियोज़ हैं। और साथ में इसको शेयर भी करें ताकि अन्य लोग भी अगर लाभान्वित हो सकें तो बहुत अच्छी बात है। Thank you so much. ये जो टॉपिक है I hope हमने कुछ जानकारियाँ हासिल की होगी। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।